बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। तो आज हम अपना क्लास 12 का फिजिक्स का टॉपिक हमने स्टार्ट किया था force on a moving charge in a magnetic field, उसके बारे में फर्दर आज हम स्टडी करने जा रहे हैं। लास्ट लेक्चर में जो हमने इक्वेशन निकाली थी वो थी करंट की, और वो हमारे पास इक्वल आता QNAV के। तो ये इक्वेशन हमने फाइंड की थी, ड्राइव की थी, जिसके अंदर हमने करंट जो है निकाला था कि कंडक्टर में से जिसमें से इलेक्ट्रॉन जो है वो मूव कर रहे हैं, तो उसमें से करंट जो है वो हमारे पास क्या है, बराबर है number of charges, number of charge के, इसके अलावा नंबर ऑफ पार्टिकल्स के, एरिया के और हमारे पास स्पीड वेलोसिटी के। सो इन टर्म्स पे क्या कर रहे थे, ये जो है इसके साथ क्या कर रहे हैं, रिलेशन है इन दोनों का, ठीक है। सो ये हमने डेरिवेशन की थी, हमने एक्सप्रेशन ड्राइव की थी। अब फर्दर हम बात करते हैं तो हमने अब फाइंड करनी है फोर्स, कि हमारे पास अब फोर्स क्या लग रही है, ठीक है। करंट तो हमने फाइंड कर लिया। तो हम कहते हैं कि अगर हमने फोर्स फाइंड करनी है अलोंग the segment L, कि हमारे पास जो सेगमेंट L है उसके अलोंग कितने जो इलेक्ट्रॉन्स है वो फ्लो कर रहे हैं, सो उनके ऊपर जब फोर्स प्रोड्यूस हो जाएगा हमने वो फाइंड करनी है। तो अगर हमने वो फाइंड किया तो हमारे पास क्या आता है I and L cross B, ठीक है। अभी हमारे पास क्या है, L total length है, B हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड है और हमारे पास I क्या है, करंट है। सो अब हम इनका प्रोडक्ट लेते हैं तो हमारे पास क्या आती है, ये आती है लेंथ, जो फोर्स लग रही है ऑन the length, ठीक है, जिसमें से इलेक्ट्रॉन्स जो है वो मूव कर रहे हैं, तो वो हमारे पास क्या आती है, फोर्स आती है। अब इधर हमारे पास ऊपर I की वैल्यू मौजूद है, तो हम क्या करते हैं, I की वैल्यू को इसमें पुट कर देते हैं। तो हमारे पास आ जाएगा FL is equal to QNAV and L cross B, ठीक है। अभी हमारे पास क्या आ गया, L cross B, ये हमारे पास वेक्टर फॉर्म है, ठीक है, दोनों हमारे पास वेक्टर फॉर्म है। अच्छा, अब हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं कि अब हमने इस रिलेशन में थोड़ी बहुत चेंजिंग करनी है। हम कहते हैं कि हमारे पास जो L है और V है, अगर हम इनको देखें कि अगर हम कहते हैं कि हमारे पास ये L vector है, अगर ये हमारे पास L for example vector है तो ये बराबर होगा इसके मैग्नीट्यूड के और इसके अलावा इसके यूनिट वेक्टर के, ठीक है। इधर अगर हम V की बात करते हैं, V suppose हमारे पास वेक्टर वेलोसिटी है और ये हमारे पास क्या है जी, इसका ये बराबर होगा V magnitude के और अपने V unit vector के। सो हम कहते हैं कि इन दोनों में हमारे पास कंडीशन सेम है क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो है वो लेंथ के अलोंग मूव कर रहे हैं विद the speed v, यानी कि इन दोनों की डायरेक्शन क्या होंगी, सेम होंगी, सेम डायरेक्शन। सो हम इसको आप यूं राइट डाउन कर सकते हैं कि हमारे पास जो टोटल फोर्स है ऑन the length L वो हमारे पास क्या आ जाएगी, QNAV। अब क्या हमने कहा कि L और V, हमने कहा कि L और V जो है अब इनकी डायरेक्शन सेम है कि हमारे पास अलोंग the length he electrons move कर रहे हैं विद the velocity v, ठीक है। सो हम क्या करते हैं कि इसमें थोड़ी चेंज करते हैं कि हम क्या करते हैं L और V इनको रिप्लेस कर देते हैं, ठीक है, और V और V का हम क्या ले लेते हैं, क्रॉस प्रोडक्ट ले लेते हैं। सो ये हमारे पास क्या निकल आई है, ये हमारे पास टोटल फोर्स निकल आई है, ठीक है, जिसके अंदर हमारे पास चार्ज है, नंबर ऑफ पार्टिकल्स हैं, एरिया है, लेंथ है, वेलोसिटी और हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड है। सो हमारे पास क्या निकला है, टोटल फोर्स निकल आई है। इसी तरह अगर हम फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल से, फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल अगर वो इस्तेमाल करें तो इसके जरिए से हम क्या कर सकते हैं, डायरेक्शन जो फोर्स है उसको फाइंड कर सकते हैं कि हमारे पास जो फोर्स है वो अपवर्ड होगी, जो कि थंब डिनोट करेगा उसकी डायरेक्शन। इसके अलावा हमारे पास जो हमारी ये फोर फिंगर है, ये अब क्या करेगा, ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को डिनोट करेगा। इसके अलावा हमारे पास जो ये बीच वाली फिंगर है ये क्या करेगी, करंट की डायरेक्शन को डिनोट करेगी, ठीक है। और इसके दरमियान क्या होगा, हमारे पास एंगल होगा, ठीक है, स्मॉल एंगल, ठीक है। अब ये हमारे पास क्या है, फोर्स है, ये हमारे पास किसकी डायरेक्शन है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है, ये हमारे पास करंट की डायरेक्शन है, ठीक है। अब ये कैसे होगा, ये राइट हैंड रूल से होगा, जिसमें आप क्या करेंगे, अपना राइट हैंड रूल इस तरह से, ठीक है। अब ये क्या आपका, ये आपकी फोर्स अपवर्ड है, ये आपकी मैग्नेटिक फील्ड है जो कि उस तरफ मूव कर रही है, ठीक है। ये आपका करंट है जो कि इस तरफ मूव कर रहा है, ठीक है। सो इधर भी इसी सिचुएशन में भी यही हो रहा है कि आप जब करंट अप्लाई करेंगे इस डायरेक्शन में तो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर प्रोड्यूस होगी और फोर्स क्या होगी, अपवर्ड होगी। सो अब हम क्या करेंगे, फाइंड करेंगे फोर्स ऑन अ चार्ज। पहले हमने वो फोर्स फाइंड की थी अलोंग the length L, यानी कि हमारे पास जो सेगमेंट एल है उसमें हमारे पास जो चार्जेस फ्लो कर रहे हैं उनके टोटल का हमने क्या की थी, फोर्स फाइंड की थी। अब हम क्या कर रहे हैं, फोर्स ऑन अ चार्ज, एक सिंगल चार्ज पर फोर्स फाइंड करने जा रहे हैं कि अगर हमें एक सिंगल चार्ज पर फोर्स फाइंड करनी है तो हम किस तरह से करेंगे। तो हमारे पास F है वो बराबर है FL के, ठीक है, जो कि हमारे पास क्या है, टोटल फोर्स है जो कि अलोंग the length है, ठीक है, और हमारे पास ये बराबर है over NAL, number of particles, area और लेंथ, ठीक है। अब हमारे पास FL की वैल्यू थी, हमारे पास हमने निकाली थी, हमारे पास जो FL निकला था वो था QNAL V cross B, ठीक है, इनका हमने क्रॉस प्रोडक्ट ले लिया था। अब मैं इसकी वैल्यू को पुट करती हूँ QNAL V cross B और नीचे मेरे पास आ जाएगा N into A into L। अब इधर क्या हो रहा है, मेरे पास NAL नीचे भी है और NAL ऊपर भी, क्या हो जाएंगे, कट हो जाएंगे। बाकी मेरे पास क्या बचेगा, चार्ज और हमारे पास वेलोसिटी इंटू मैग्नेटिक फील्ड। तो मेरे पास जो F है वो क्या आ जाएगी, F is equal to Q into V cross product. तो ये हमारे पास क्या निकल आई है, फोर्स निकल आई है ऑन अ चार्ज, ठीक है, जिसके अंदर हमारे पास वेलोसिटी और V जो है उनका क्रॉस प्रोडक्ट है। तो ये हमारे पास क्या निकल आई है, इक्वेशन निकल आई है, जिसमें ये हम क्या कर सकते हैं, सिंगल चार्ज पर जो फोर्स है उसको फाइंड कर सकते हैं। और अगर हमने डिफरेंट चार्जेस को वो लेना है, मीन्स कि अगर प्रोटॉन है या इलेक्ट्रॉन है, अगर हम प्रोटॉन की बात करते हैं या फिर इलेक्ट्रॉन की बात करते हैं, तो इस केस में क्या होगा कि आपने सिंपली यहाँ पर चार्ज यानी कि जो साइन है चार्ज का वो आपने पुट कर देना है, ठीक है। अगर हम कहते हैं कि पॉजिटिव है तो हम क्या करेंगे, पॉजिटिव, सो we cross B, ठीक है। तो ये आपको बताया कि ये क्या है, पॉजिटिव है, यानी कि डायरेक्शन जो है वो चेंज होगी। इसी तरह इलेक्ट्रॉन जो है अगर नेगेटिव आप पुट कर देते हैं, क्यू पुट कर दें, ई पुट कर दें, we into B, ठीक है। अभी क्या ये साइन जो है ये बताएंगे डायरेक्शन। कहते हैं कि फॉर एग्जांपल मैं बात करूँ, अगर पॉजिटिव है तो इसकी डायरेक्शन जो है वो अपवर्ड होगी और अगर नेगेटिव है तो इसकी डायरेक्शन जो है वो डाउनवर्ड होगी, यानी कि ऑपोजिट होगी। पॉजिटिव जो है अगर इसकी मैग्नेटिक फील्ड क्या है, राइट डायरेक्शन में है, ठीक है, तो ये जो क्यू की माइनस क्यू है, माइनस जो है उसकी डायरेक्शन जो है मैग्नेटिक फील्ड की वो होगी लेफ्ट डायरेक्शन में, ठीक है। सो ये क्या होगा, ये इसकी जो डायरेक्शन होगी वो हमेशा ऑपोजिट होगी। सो ये था आज का हमारा लेक्चर। उम्मीद है आपको लेक्चर समझ आया होगा। इंशाल्लाह अगले लेक्चर में मज़ीद जो हमारे पास टॉपिक्स हैं फिजिक्स में उसको हम स्टडी करेंगे। सो तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।